गाइस अब मुझे इस पीएचपी की फोरम वेबसाइट से हो चुका है प्यार और मैं इसको बनाने वाला हूँ बहुत ज़्यादा ऑसम। मैंने पिछले वीडियो में आप लोगों को बताया था किस तरह से लॉगिन और साइन अप के जो ये मोडल्स हैं ये बना सकते हैं। हालांकि मैंने ऑलरेडी आपको एक लॉगिन सिस्टम बना के दिखा दिया है, तो आप ये तो नहीं कह सकते कि यार लॉगिन सिस्टम बनाना नहीं आता, क्योंकि ये playlist अगर आपने एक्सेस करी है और ऊपर क्लिक करके बुकमार्क और सेव करी है तो आप ये तो कह ही नहीं सकते कि मैंने यहाँ पर आप लोगों को password, hash password verify, hashing, log out, unique constant, ये सब चीज़ें नहीं बताई हैं। मैंने बताया तो सब कुछ है आपको, ठीक है, एकदम A to Z login system बना के बताया है सोर्स कोड के साथ। अब मैं यहाँ पर करूँगा क्या कि ये जो हमारा फोरम वेबसाइट है ये यहाँ पर कैटेगरीज को फैच नहीं कर रही है। मैं चाहता हूँ कि ये कैटेगरीज को फैच करे, तो मैं यहाँ पर करूँगा क्या कि सबसे पहले अपना जो मेरा डेटाबेस है उसको खोलूँगा और मेरे डेटाबेस का नाम मैंने क्या रखा था, एक मिनट के लिए मैं भूल रहा हूँ, क्या मैंने MySQL चलाया है? हाँ, मैंने अपाचे और MySQL दोनों चला रखे हैं। तो यहाँ पर मैं अभी आ गया हूँ अपनी index.php में और उसी के साथ साथ यहाँ पर देखते हैं कि हमारा ये खुला है कि नहीं खुला है। हाँ बिल्कुल ये खुल गया है। मैंने इसका नाम I discuss रखा था, मुझे याद आ गया। मैंने इसमें एक टेबल बनाई थी जिसका नाम कैटेगरीज था और मैंने इसमें दो कैटेगरीज भी ऐड करी थी, एक का नाम है पाइथन और एक का नाम है JavaScript. Python की जो कैटेगरी थी और JavaScript की जो कैटेगरी थी उसमें दोनों में करस्पॉन्डिंग डिस्क्रिप्शंस भी थे। ऊपर अगर आप लोग यहाँ पर ये क्वेरी कॉपी करें तो आप देखो सेलेक्ट स्टार फ्रॉम कैटेगरीज यहाँ पर लिख कर आ रहा है। अब सिंपलेस्ट से सिंपलेस्ट क्वेरी भी मैं यहीं से कॉपी करूँगा, और कॉपी मैं क्यों करूँगा, क्योंकि उसकी गारंटी होगी कि वो चलेगी। मैं शायद टाइप करूँ अपने आप तो सिंटेक्स लिखने में गलती कर दूँ, लेकिन यहाँ से कॉपी करूँगा तो यार गलत होने का तो चांस है ही नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर विजुअल स्टूडियो कोड में आकर मैं करूँगा क्या अब कि ये जो कार्ड मैंने बना रखे हैं, इन कार्ड्स को जो कि मैंने यहाँ पर बना रखे हैं कैराउजल के बाद, तो मैं right click format H T M L in P H P कर देता हूँ सबसे पहले तो, पहली फुर्सत से। इसके बाद मैं क्या करूँगा, ये जो मेरा यहाँ पर, अ, स्लाइडर है, तो मैं स्लाइडर, ठीक है, मैं स्लाइडर लिख के कंट्रोल स्लैश कर देता हूँ। उससे क्या होता है ना कि चीज़ें पता रहती हैं कहाँ पर क्या चीज़ है। अब स्लाइडर यहाँ पे स्लाइडर स्टार्ट्स here मैंने यहाँ पर लिख दिया अगर, तो एक बात की मुझे बात पता चल गई कि भाई स्लाइडर यहाँ पे स्टार्ट हो रहा है, तो मैं परेशान नहीं होऊंगा कि यार कहाँ पर स्लाइडर मेरा ख़त्म हुआ है। अब इसके बाद मैं लिख दूंगा यहाँ पर कैटेगरी कंटेनर स्टार्ट्स here, ठीक है। अगर मैंने इसको कुछ इस तरह से लिख दिया कि भाई कैटेगरी कंटेनर यहाँ पर स्टार्ट हो रहा है, तो ये कैटेगरी कंटेनर मेरा स्टार्ट हो गया, जिसके अंदर मैंने ब्राउज कैटेगरी करके डाला हुआ है। और यहाँ पर देखो मैंने ऑलरेडी एक कमेंट लगाया हुआ है कि भाई साहब देखो ऐसा है कि आप लगा लो यहाँ पर फॉर लूप और इटरेट कर लो इनको, लेकिन फॉर लूप लगाने से पहले आपको क्वेरी रन करनी पड़ेगी, डेटाबेस से कनेक्ट करना पड़ेगा। तो सबसे पहले तो जो डेटाबेस से कनेक्शन है वो तो मैं ऊपर ही कर लूँगा, ठीक है, ऊपर ही कर लूँगा डेटाबेस से कनेक्शन। मैं यहाँ पर इंक्लूड करूँगा पार्शियल्स के अंदर जो फाइल मैंने बनाई थी D B connect dot P H P. मैंने इसमें कुछ लिखा नहीं अभी तक, लिखूंगा भाई लिखूंगा, थोड़ा सा टाइम दो। राइट क्लिक करके क्लोज टू द राइट मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि फालतू जो खुले हुए थे ना टैब्स उनको बंद कर लिया अब मैंने। अब यहाँ पर index dot P H P के अंदर मैं करूँगा क्या, मैं कहूँगा D B connect dot P H P, क्या कहूँगा D B connect dot P H P underscore लगा लूँगा। अब आप लोग कह रहे होगे चीज़ों को हैरी भाई इतना मुश्किल क्यों बनाते हो, ये अंडरस्कोर क्यों लगा रहे हो। देखो भाई अंडरस्कोर का मतलब यह है कि ये इंटरनल यूज़ के लिए फाइल है, यूज़र को एक्सपोज नहीं करी जाएगी, सिंपल सी कहानी है। लेकिन अगर नहीं भी लगाओगे ना अंडरस्कोर तब भी चलेगा, लेकिन अंडरस्कोर से ये पता चल जाता है कि भाई ये प्राइवेट फाइल है, सोर्स कोड में यूज़ हो रही है कहीं ना कहीं बीच में, और इस फाइल को बाहर कोई यूज़र डायरेक्टली एक्सेस ना करे, ठीक है, डायरेक्टली एक्सेस ना करे। अब मैंने यहाँ पर header dot P H P के अंदर D B connect dot P H P लिख दिया है, ठीक है। डेटाबेस से मैं कनेक्ट हो गया, बढ़िया। और मैं डेटाबेस से कनेक्ट होने के बाद क्या करूँगा कि यहाँ पर लूप चलाने से पहले मैं फेच कर लूँगा सारी की सारी कैटेगरीज। तो मैं यहाँ पर लिख दूँगा फेच ऑल दी कैटेगरीज, और मैंने यहाँ पर लिख दिया फेच ऑल दी कैटेगरीज, मतलब सारी कैटेगरीज यहाँ पर फेच करी जाएंगी। सारी कैटेगरीज मैं लेकर आऊँगा कौन सी सीक्वल से, इस सीक्वल से। किस सीक्वल से, अरे इस सीक्वल से यार, ये जो मैंने पेस्ट करी है अभी यहाँ पर एज अ स्ट्रिंग। लेकिन एच टी एम एल में पी एच पी मैं क्यों लिख रहा हूँ, अरे मैं यहाँ पर पी एच पी ऐसे लगाने वाला हूँ, ठीक है, मैं H P, H T M L में पी एच पी नहीं लिख रहा हूँ। और यहाँ पर भी मैं इसको इस तरह लगा लूँगा और थोड़ा सा इसको एंटर मार लेता हूँ क्योंकि शायद मुझे थोड़ी ज़्यादा यहाँ पर लिखनी पड़ जाए पी एच पी। अब यहाँ पर ये सीक्वल मैंने लिख दिया, लेकिन D B connect dot P H P को ख़त्म कर लेते हैं पहले, डेटाबेस से कनेक्शन अभी बना नहीं है तो इतना हमको उछलने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ पर मैं लिखूँगा सबसे पहले अपना डॉलर सर्वर नेम, ठीक है, और जल्दी जल्दी टाइप करेंगे, कोई ऐसी बात नहीं है कि मैं बहुत स्लो टाइप कर रहा हूँ और आप लोगों को रुला रहा हूँ। यहाँ पर आप देख रहे हो मैं टाइप कर रहा हूँ, इतनी तेज़ टाइप करूँगा कि टाइम निकल जाएगा। और यूज़र नेम यहाँ पर हमारा होने वाला है रूट, ठीक है। कुछ गलत मैं लिखूँ तो बताना आप लोग आवाज़ लगा के वहीं से, ठीक है। पासवर्ड, और उसके बाद पासवर्ड तो ब्लैंक रहता है इसमें। और यार ये चीज़ें ना जितनी बार लिखोगे उतनी प्रैक्टिस बढ़ेगी। कॉपी पेस्ट की आदत थोड़ी कम कर लो आप लोग अपनी, ठीक है। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि यार कॉपी पेस्ट कर लो, अरे एक मिनट लगता है टाइप करने में। डेटाबेस का नाम क्या था, I discuss. और जितना टाइप करोगे उतना टाइपिंग को एंजॉय करोगे, और जितना टाइपिंग को एंजॉय करोगे उतना जो है मज़े देगी प्रोग्रामिंग। तो प्रोग्रामिंग से मज़े लेना है अगर तो my S Q I underscore connect, तो टाइपिंग भी कर लिया करो कभी कभी। डॉलर सर्वर नेम और उसके बाद डॉलर यूज़र नेम और उसके बाद मेरा डॉलर पासवर्ड और उसके बाद मेरा डॉलर डेटाबेस सेमी कोलन। तो कभी भूलता ही नहीं हूँ मैं, इतना अच्छा इंसान हूँ। चलो बढ़िया, अब यहाँ पर मैंने सीक्वल क्वेरी रन कर दी है जहाँ पर मैं कह रहा हूँ कि भाई मुझे सारी कैटेगरीज निकाल के दे दो। किस डेटाबेस में से, अरे इस डेटाबेस में से जिससे मैंने कनेक्शन ऑब्जेक्ट बनाया है, ये I discuss, ठीक है। चलो जी बढ़िया, अब यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ con is equal to, sorry SQL is equal to select star from categories, यानी कि सारी कैटेगरीज को फेच कर लो। अब अगर आप लोगों ने मेरे पिछले वीडियोस थोड़े से भी ध्यान से देखे, और अगर नहीं देखे तो कोई बात नहीं यार, वैसे ध्यान से देखने थे लेकिन याद नहीं रहती हैं चीज़ें कभी-कभी। तो आपको dollar row is equal to लिखना पड़ेगा my SQL I underscore fetch. अब, अब ये बात बताओ मुझको कि कभी-कभी तो मुझे याद रह जाते हैं एसॉक, कभी-कभी ये फंक्शंस मुझे याद नहीं रहते हैं। जब मैं पीएचपी लिखने लगता हूँ कुछ टाइम के लिए तब मुझे याद हो जाते हैं। तो कभी-कभी आपको याद नहीं भी रहते हैं ना ये फंक्शंस, जैसे my SQL I underscore fetch A S S O C है, और आपका और क्या है, और भी बहुत सारे फंक्शंस हैं हमारे। माई सीक्वल आई की जो नंबर ऑफ रोज़ है उनको निकालने के लिए एक नम अंडरस्कोर रोज़ है, if I am not wrong, my SQL I underscore num underscore rows. तो my SQL I underscore query तो कम से कम आप याद ही रखना। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कि जो रिजल्ट है हमारा वो हो जाएगा my SQL I underscore query और सीक्वल, ठीक है, हाँ ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज़ करूँगा बस, यहाँ पर लिखूंगा एको और लिख दूंगा डॉलर रो का क्या सीरियल नंबर था ना, क्या था हमारी टेबल के कॉलम्स के क्या नाम थे, देख लेते हैं यार। कैटेगरी आईडी थी यार, मैंने थोड़ा सा बड़ा लिख दिया इस बार। लेकिन ना क्या होता है कि S N O S N O लिख के ना एक साल के बाद या दो साल के बाद कोड को देखोगे आप लोग वापस आ गए, आप कहोगे यार एस एन ओ क्या था, कैटेगरी आईडी से पता चल रहा है कि भाई कोई कैटेगरी है इस वेबसाइट में, कैटेगरी सिर्फ वेबसाइट में एक ही कॉन्टेक्स्ट में है अभी तक, और आईडी समझ में आएगा कि भाई हाँ कैटेगरी है ये फोरम की, तो क्लियर रहती हैं चीज़ें ये सब करने से। बाकी टाइपिंग करने का शौक तो मुझे शौक भी है टाइपिंग करने का, सच बताऊँ तो। ये वार्निंग क्या दे रहा है, कह रहा है माई सीक्वल आई क्वेरी को कनेक्शन आपने दिया नहीं, सिर्फ ऐसे सीक्वल दे दी, ये क्या है, तो ये मुझसे कह रहा है, ठीक है, देसी भाषा में। तो मैंने दे दी, अब कौन, अब चल जाना भाई। हाँ देखो वन और टू, ये कह रहा है कि भाई देखो आपकी पहली कैटेगरी आईडी वन रही, दूसरी टू रही। अगर मैं कैटेगरी नेम कर दूं तो वो मुझे पाइथन और जावास्क्रिप्ट देगा। तो मैं कंट्रोल डी करके अगर यहाँ पर नेम कर दूँ कुछ इस तरह से तो कहेगा भाई देखो आपकी दो कैटेगरीज हैं, एक तो आपकी वन है पाइथन, टू है जावास्क्रिप्ट। तो सारी कैटेगरीज मतलब यहाँ पर मेरी ब्राउज हो जा रही हैं, ठीक है, हाँ जी ठीक है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे कि ये जो वाइल लूप है इसके अंदर ये जो दोनों चीज़ें हमने लिखी थी, मैं कमेंट आउट इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि कोड देना होता है आप लोगों को, आप कमेंट आउट मत करना या चाहो तो कर देना, जो भी है, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, वाइल लूप के अंदर ये पूरा एको कराएंगे, ये जो ये जो पूरा ये कार्ड है मेरा, ये कार्ड है, ठीक है, ये मैं एको कराऊंगा और ये इसको कंट्रोल एक्स कर लूँगा मैं और इसको इसके अंदर ले जाऊँगा और मैं कहूँगा भाई देखो ऐसा है, जो कार्ड है उसको दिखा दो, क्या कर दो, दिखा दो, कार्ड को दिखा दो। और ये सिंगल कोट मैंने लगाया, अच्छा कार्ड्स कंटेंट, तो मुझे यहाँ पर एक बैक स्लैश लगाना पड़ेगा इसको स्केप करने के लिए, और बड़ा पंगा रहता है भाई कभी-कभी। तो यहाँ पर सेव कर दिया मैंने इसको, देखो, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर एको लिखा और एको लिखने के बाद यहाँ पर मैंने अपने इंडेंट्स दे दिए, और इसके इंडेंट्स आपको मैनुअली देने पड़ेंगे क्योंकि आप यहाँ एम यूज़ नहीं कर सकते, ये एक स्ट्रिंग है। अब यहाँ पर मैं इसको सेव करूँगा और सेव करने के बाद देखता हूँ कि यहाँ पर अगर मैं, जो मेरी इमेज है यहाँ पर डॉलर कैटेगरी लिख दूँ, अगर मैं डॉलर रो कैसे लिखूँ मैं, इसके अंदर मुझे लिखना है तो मैं लिखूँगा डॉलर रो कैटेगरी अंडरस्कोर आईडी। एक काम करता हूँ, वेरिएबल बना देता हूँ, डॉलर कैट लिख देता हूँ यहाँ पर, और यहाँ पर डॉलर कैट लिखने के बाद मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मैं लिख दूँगा dollar cat is equal to dollar row category underscore name, ठीक है। और जो कैटेगरी है वो मैं यहाँ पर भी लिख दूँगा, कहाँ लिख दूँगा, यहाँ कहीं इसका जो टाइटल है कार्ड का वहाँ पर। तो इसको पेस्ट किया, सेव किया, रिलोड किया, और यहाँ पर ये कह रहा है भाई क्या कर रहे हो लाइन नंबर सिक्सटी में, क्या कर रहा हूँ मैं लाइन नंबर सिक्सटी में, कह रहा है सेमी कोलन लगाया नहीं तुमने, वो पूछ रहे हो क्या कर रहा हूँ मैं लाइन नंबर सिक्सटी में, ऐसे होता है क्या। अब यहाँ पर मैं रिलोड करता हूँ इसको, और यहाँ पर डॉलर कैट डॉलर कैट ऐसे लिटरली आ गया, लेकिन भाई मुझे डॉलर कैट लिटरली नहीं चाहिए, मुझे वैल्यू चाहिए डॉलर कैट की। तो मैं एक काम करूँगा, सिंगल को डॉट लगा दूँगा, और उसके बाद वहाँ पर वापस से क्या करूँगा, डॉट सिंगल कोट लगा दूंगा। तो डॉट होता है स्ट्रिंग कंकैटिनेशन ऑपरेटर, तो यहाँ पर ये क्या करेगा, इस स्ट्रिंग को कंकैटिनेट करेगा। तो मेरी जो डॉलर कैट है वो एक स्ट्रिंग है, और मैंने एक वेरिएबल इसलिए बनाया क्योंकि यार ऊपर थोड़ी सी अच्छी दिखती है बस। यहाँ पर डॉलर कैट डॉलर कैट फिर से आ रहा है, ये क्या कहानी है, मुझे इस तरह से स्ट्रिंग कंकैटिनेशन ऑपरेटर वापस से लगाना पड़ेगा यहाँ पर भी, और आप लोग जो है इस तरह से स्ट्रिंग को कंकैटिनेट करके इसको बना सकते हो, ठीक है। रिलोड किया और ये देखो यहाँ पर पाइथन आ गया, यहाँ पर जावास्क्रिप्ट आ गई। ये पता नहीं नागराज क्यों आ गया इसके अंदर, मुझे कोडिंग वाले पाइथन चाहिए थे यार। तो मैंने यहाँ पर पाइथन के साथ साथ मैंने कोडिंग भी लिखना है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर कैटेगरी आएगी, यहाँ कोडिंग आएगी, और जो नीचे वाले कार्ड्स हैं वो मैं हटा दूंगा, मुझे नहीं चाहिए अब, क्योंकि मेरा जो लूप है वो सारे के सारे कार्ड्स ऑटोमेटिकली जनरेट करेगा। तो मैंने इतने सारे जो कार्ड्स यहाँ पर लगा रखे हैं इन सबको मैं हटा दूंगा, ठीक है। तो ये सारे कार्ड्स मैं हटा देता हूँ, ये सारे कार्ड्स मुझे नहीं चाहिए ऊपर तक, यहाँ तक मैं सारे कार्ड्स हटा दूंगा। और ये जो मैसेज मैंने लिखा है कि भाई लूप लगाकर इनको इटरेट करो, वो मैं ऐसे लिख दूंगा, यूज़ अ लूप। हमने वाइल लूप यूज़ किया है, कोई भी लूप यूज़ कर लो यार, use a loop to iterate through categories, ठीक है। Fetch all the categories and इसको ज़रा एक बना देता हूँ, and use a loop to iterate through categories, ठीक है। अभी तक क्लीन दिख रहा है ना सब कुछ, ना दिखे तो बता देना मुझे, कोई भी परेशानी वाली बात नहीं होनी चाहिए, ठीक है। रिलोड करें, चलो जी कर दिया रिलोड। तो देखो यहाँ पर पाइथन जावास्क्रिप्ट, अब यहाँ पर व्यू थ्रेड्स पे मैं क्लिक करूँगा तो सारे थ्रेड्स दिखेंगे पाइथन के, व्यू थ्रेड्स पे यहाँ पर क्लिक करूँगा तो सारे थ्रेड्स दिखेंगे जावास्क्रिप्ट के। अब बहुत सारे अगर थ्रेड्स हो जाएंगे हमारे पास जो कि मैं अभी बनाने वाला हूँ, देखो मैं बनाऊँगा अभी, इंसर्ट करूँगा कुछ, एक तो जेंगो का रख लेते हैं, जेंगो जो है काफ़ी पॉपुलर हो रहा है, और this is a Python framework, और मैं यही चीज़ फ्लास्क के लिए भी लिख दूंगा। मैं कहूँगा कि यार जो जेंगो है उसी के साथ साथ एक फ्लास्क भी ऐड कर दो, उसमें भी this is another Python framework लिख दो, फिर से मैं गो करूँगा अगर तो यहाँ पर फिर से चार इंसर्ट हो गए। अभी इसको रिलोड करूँगा तो चार दिखेंगे मुझे। एक मुझे JavaScript दिख रहा है, एक मुझे Flask दिख रहा है, एक मुझे Django दिख रहा है। तो ये सारे मुझे कैटेगरीज जितनी भी है यहाँ पर दिख जाएंगी, ठीक है। और मैंने जो ऊपर लगा रखा है अपना स्लाइडर वो भी कहीं जाने वाला नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर आप ब्राउज़ करने वाले हो कैटेगरीज को, ब्राउज़ कैटेगरीज, ऊपर नीचे थोड़ी सी स्पेसिंग अगर चाहिए इसके तो बढ़ा लेना अपनी मर्ज़ी के हिसाब से, मैंने ऑलरेडी बता दिया है लेकिन मैं फिर से भी बता देता हूँ। तो एम वाई थ्री से अगर काम बाय एनी चांस नहीं चल रहा है इसमें तो रो में भी लगा देना एक एम वाई थ्री, और क्या है, थोड़ी सी स्पेसिंग और बढ़ जाएगी अगर स्पेसिंग ज़्यादा चाहिए तो, और उससे भी ज़्यादा चाहिए स्पेसिंग अगर तो सी एस एस लिख लेना अपनी खुद से फिर, ठीक है। खुद से सी एस एस लिखोगे तो थोड़ी ज़्यादा स्पेसिंग मिलेगी। और यहाँ पर देखो मुझे इतनी स्पेसिंग बिल्कुल सही लग रही है। आई डिस्कस ब्राउज कैटेगरीज बढ़ानी हो गई अगर तो इसको चार चार कर देना, चार चार चार, रिलोड, और इस बार बड़ी है स्पेसिंग थोड़ी सी। और ये अभी तक इमेज को जो है वो डाउनलोड कर रहा है सोर्स डॉट अनस्प्लैश से। कभी कभी सोर्स डॉट अनस्प्लैश स्लो हो जाता है, बट कभी कभी मेरा इंटरनेट भी स्लो हो जाता है, इसलिए मैं सोर्स डॉट अनस्प्लैश को ब्लेम नहीं करना चाहता, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने बना लिया है एक फुटर और मैंने ऊपर एक स्लाइडर बना लिया है और नीचे कैटेगरीज बना ली हैं, बहुत सारा काम मैंने कर दिया है। तो कैटेगरीज को डेटाबेस से हमने इस वीडियो में फैच किया और उसी के साथ साथ अब हमें करना क्या है कि एक थ्रेड्स का पेज बनाना है। अब ये यहाँ पर कैसा मजाक है यार, ये ऐसे क्यों लोड क्यों नहीं हो रही इमेज, इमेज लोड क्यों नहीं हो रही है? तो मेरा इंटरनेट स्लो है तो आपको इस चीज़ की प्रॉब्लम लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। कभी कभी जो है ये मेरे स्लो इंटरनेट की वजह से हो रहा है ये, तो आपका जो है एकदम चलेगा सही। लेकिन अगर आप प्री डाउनलोड करना चाहते हो अपनी इमेजेस को तो वो भी कर लेना आप लोगों को, ठीक है। Feel free to do that, उसमें कुछ नहीं है। इंटरनेट से अगर आप लोग करोगे तो कभी-कभी ये अटक जाएगा इस तरह से, लेकिन आप ये मत समझना कि ये कोई ख़राबी है अनस्प्लैश में या PHP में या बूटस्ट्रैप में या किसी और चीज़ में, ख़राबी मेरे इंटरनेट कनेक्शन में है, तो यहाँ पर मुझे माफ़ करना, ठीक है। इसको बंद करके नई टैब में खोलता हूँ। मैंने एक्चुअली फ़ोन अपना कनेक्ट कर रखा है और उसका वाईफाई ले रखा है, तो कोई बात नहीं यार, कभी-कभी होता है। मेरा जो प्राइमरी इंटरनेट है वो भी चल नहीं रहा है फॉर सम रीज़न, बट ये देखो पता नहीं डाउनलोड हो रहा है, ये काफ़ी टाइम ले रहा है डाउनलोड होने में, I don't know why. तो कोई बात नहीं, इसको टाइम लेने देते हैं, चलेगा, ठीक है। तो हमने सारी कैटेगरीज को यहाँ पर ब्राउज़ किया और ब्राउज़ करने के बाद हमने कैटेगरी का नाम और उसी के साथ साथ यहाँ पर जो कोडिंग है वो दिया। हमने कहा कि भाई ये वाला इमेज लेकर आओ, यहाँ पर कैटेगरी लिखी। अब ये some quick text to build, ये जो चीज़ लिखी है मैंने यहाँ पर कार्ड कंटेंट, मैं यहाँ पर करूँगा क्या, मैं यहाँ पर एक और स्ट्रिंग कंकैटिनेशन ऑपरेटर लगाऊंगा और इस बार कैटेगरी ना लिख कर मैं डिस्क्रिप्शन को यहाँ पर लगा दूंगा। तो मैं कहूँगा डी ई एस सी और मैं कहूँगा D E S C is equal to category underscore if I am not wrong description था। देखो टाइम लगा थोड़ा सा, लेकिन डाउनलोड हो गए इमेजेस सारे। और मैंने इमेजेस की जो साइज़ है वो भी काफ़ी रख रखे हैं अपने इंटरनेट कनेक्शन की औकात के हिसाब से, बहुत कम है वो। तो मैं यहाँ पर करूँगा क्या कि यहाँ पर ब्राउज पे क्लिक करूँगा, सारी कैटेगरीज आ जाएंगी, डिस्क्रिप्शन, ठीक है। तो मुझे यहाँ पर डिस्क्रिप्शन लिखना है, कैटेगरी डिस्क्रिप्शन रिलोड। अरे ये क्या वो लाइन 66 में कह रहा है कि यार आपने क्या कह दिया है, क्या हो गया भाई, दिक्कत क्या आ रही है? D O sorry I am sorry, D E S C लिखना था मुझे, ये दिक्कत आ रही है। तो जो पी एच पी बताता है आपको एरर वो कभी गलत नहीं बताता है। अब देखो यहाँ पर इनके डिस्क्रिप्शन आ गए, लेकिन एक चीज़ देख रहे हो आप यहाँ पर, ये जो डिस्क्रिप्शन आ रहे हैं ये, ये क्या है, मतलब हम इस तरह से अगर डिस्क्रिप्शन लिखेंगे तो काम नहीं चलेगा, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, अपने स्ट्रिंग फंक्शंस को यूज़ करेंगे जो हमने पढ़े थे स्ट्रिंग फंक्शन पीएचपी के अंदर, और इस स्ट्रिंग की जो है स्लाइसिंग कर देंगे। हम कहेंगे कि यार इसमें से हमको एक सब स्ट्रिंग चाहिए। सब एस टी आर फंक्शन का धमाकेदार इस्तेमाल करते हुए मैं यहाँ पर लिखूँगा सब एस टी आर, और इसमें से मैं कितने ले लूँ, कितने कैरेक्टर्स ले लूँ बताओ, कितने ले लूँ बताओ बताओ बताओ। बीस ले लूँ क्या, बीस ले लेता हूँ, चलो बीस ले लेता हूँ, देखता हूँ बीस कैरेक्टर्स पता है मुझे बहुत कम है, लेकिन उसको दस गुना बढ़ा दूंगा फिर अगर मुझे अच्छे नहीं लगे वो तो। तो यहाँ पर एक गड़बड़ आ चुकी है। गड़बड़ ये है कि मैंने इसका स्टार्ट नहीं दिया है, तो मुझे इसमें एक स्टार्ट भी पास करना पड़ेगा। जब मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ कुछ इस तरह से, मैं लिखूँगा यहाँ पर ज़ीरो कॉमा और उसके बाद ट्वेंटी में लिख दूँगा, और यहाँ पर आप लोग देखो मैं इसको रिलोड करूँ अगर, तो ये शुरू के बीस कैरेक्टर मुझे दे रहा है इस बार, ठीक है। इमेजेस पता नहीं क्यों टाइम ले रही है इतना डाउनलोड होने में, थोड़ी हाई क्वालिटी इमेजेस हैं इसलिए डाउनलोड हो रही हैं, डाउनलोड होने में टाइम ले रही हैं। अभी जो कैटेगरीज वगैरह कभी चेंज करनी पड़ गई आपको, मान लो आप लोगों को यहाँ पाइथन की जगह लिखना पड़ गया, मान लो आप लोगों को लिखना पड़ गया यहाँ पर क्या लिखना पड़ गया, रिएक्ट जे एस, तो आप वो भी लिख सकते हो, ठीक है। मान लो मैंने इस तरह से लिखा इसको और फिर उसके बाद मैं रिलोड करूँ तो यहाँ पर ये इमीडिएटली रिफ्लेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लिखूँगा React is awesome but Python. देखो मैंने यहाँ पर ये कह रहा है कि डेटा ट्रंकेटेड, क्योंकि कह रहा है आपने कुछ ज़्यादा ही बड़ा डेटा डाल दिया है तो आपका डेटा हम ट्रंकेट कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एंड से हटा दूंगा थोड़ा सा, इसमें से डेटा मैं कहूँगा ले यार कहाँ परेशान हो रहा है, तो ये ट्रंकेट कर देगा डेटा को, ठीक है। तो मैं रिलोड करूँ इसको अगर, तो देखो रिएक्ट इज़ ऑसम बट लिख कर आ रहा है। लेकिन मैं यहाँ पर करूँगा क्या कि ये दो ना लेके इसको दो सौ ले लूँगा और उसके बाद मैं कहूँगा कि बस शुरू के दो सौ कैरेक्टर ले लो, और दो सौ थोड़े ज़्यादा हो गए, एक काम करते हैं नब्बे कैरेक्टर ले लेते हैं, नब्बे कैरेक्टर बहुत है। और उसके बाद मैं कहूँगा डॉट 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 लगा दो, उसके बाद डॉट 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 लगा दो, ठीक है। दो आप लोग कुछ ऐसे कर सकते हो, डॉट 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 लगा दो उसके बाद। तो ये देखो यहाँ पर डॉट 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 लग गया, इसका मतलब कि भाई थ्रेड विजिट कर लो, पढ़ना है जिसको। अब ये क्योंकि मेरा इंटरनेट थोड़ा सा स्लो है यहाँ पर और मैंने कुछ ज़्यादा ही एच डी इमेजेस रेंडर कर दी हैं, तो मैं क्या करूँगा कि ऊपर जो मैंने इमेज के साइज़ को बढ़ाया है इसको पाँच सौ चार सौ को पचास चालीस कर दूँगा, तो ज़्यादा डेटा डाउनलोड नहीं होगा। फिर उसी के साथ साथ जो मेरा हेडर है उसमें मैं क्या करूँगा कि जहाँ पर मैंने कहाँ पर यूज़ किया है मैंने अपने एच डी इमेजेस को, क्राउजल के अंदर किया है। 2400 ना लिख के इसको 240 और 70 कर दूंगा। मुझे पता है वो फिर थोड़ा सा गड़बड़ाएगा वहाँ पर जाके क्वालिटी वाइज और सब कुछ, लेकिन शायद जल्दी डाउनलोड हो जाएगा। तो देखो थोड़ा धुंधला हो गया है ये, जल्दी डाउनलोड हो जा रहा है, लेकिन लेकिन यार ये अच्छा भी नहीं लग रहा है फिर। तो अगर आप चाहते हो एच डी इमेजेस रेंडर हो तो बढ़ा लेना उसको, लेकिन यार इंटरनेट थोड़ा स्लो चल रहा है, मैं इसको बढ़ा तो लूँ लेकिन इंटरनेट थोड़ा स्लो चल रहा है यार, ठीक है। तो आप लोग जो है इसको मत करना कम, मैंने कम कर दिया है, मेरे धुंधले हो गए इमेज, लेकिन कम से कम मैं इसको रिलोड कर रहा हूँ तो ये रिलोड हो जा रहा है टाइम से। बाद में मैं क्या करूँगा, इसको ठीक कर दूँगा या फिर इमेजेस को डाउनलोड करके यहीं पर एक इमेजेस डायरेक्टरी बना लूँगा, ये सारी इमेजेस मैं डाउनलोड कर लूँगा, वो वो सबसे सही रहेगा। अगर मैं यहाँ पर एक इमेजेस डायरेक्टरी बना लूँ और I am जी के अंदर डाल दूँ सारा, और यहाँ पर S R C equal to I M G slash जो भी नाम है इसका वो लिख दूँ तो वो सही रहेगा थोड़ा, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे कि आप लोग देख सकते हो मैंने इसको धुंधला इसलिए कर दिया है क्योंकि यार थोड़ा सा गड़बड़ा रहा था ये, तो आप लोग मत करना इसको, ठीक है। इनफैक्ट मैं भी जो है इसको वापस कर लेता हूँ, सात सौ सात सौ ये कर लेता हूँ, उसमें ज़ीरो ऐड कर लेता हूँ, क्योंकि यार ये बहुत ज़्यादा धुंधला हो गया यार, ऐसे काम थोड़ा चलेगा कोई, मेरी वेबसाइट अच्छी नहीं लग रही है, साइट अगर अच्छी नहीं लगेगी मेरी तो फिर मज़ा नहीं आएगा यार। इसको भी कर लो पाँच सौ चार सौ ही। इंटरनेट का तो ये है कि चलो वेट कर लेंगे थोड़ा सा यार, डाउनलोड हो जाएगी इमेज, कोई बात नहीं। अब यहाँ पर जितनी देर में डाउनलोड हो रहा है, देखो थोड़ा स्लो चल रहा है, लेकिन रेंडर बड़े मज़ेदार मस्त हमारी इमेजेस कर रहा है। मैं इनको डाउनलोड करके जो है यहाँ एस आर सी से लूँगा अगली बार, तो थोड़ा सा अच्छा हमको मिलेगा रिजल्ट। तो हम क्या करेंगे अगले वीडियो में सारी इमेजेस डाउनलोड करके एस आर सी के अंदर से रेफ़र करेंगे, ठीक है। तो अभी जो है ये मेरे स्लो इंटरनेट कनेक्शन की वजह से इस तरह से अटक गया है, लेकिन हमारा अगला स्टेप अभी क्या होने वाला है कि व्यू थ्रेड्स हमको एक पेज बनाना है जिसमें हम लोग क्या करेंगे, एक threads dot P H P बनाएंगे, और threads dot P H P क्या करेगा, एक कैटेगरी के हिसाब से थ्रेड को व्यू करवाएगा, ठीक है। तो बना लेते हैं वो file threads dot P H P. और threads dot P H P का काम क्या होने वाला है कि वो हमारे थ्रेड्स को व्यू कराएगा। जैसे पाइथन कैटेगरी है तो सारे पाइथन के जो थ्रेड्स हैं वो वहाँ पर आ जाएंगे। फिर उसके बाद जैसे मान लो पीएचपी का थ्रेड है तो सारे के सारे पीएचपी के थ्रेड्स वहाँ पर आ जाएंगे। इस तरह से हमारी threads डॉट पी एच पी काम करेगी, ठीक है। अभी मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इसका वेट करूँगा डाउनलोड होने का, इस इमेज, इन इमेजेस का, और एक बार ये सारे डाउनलोड हो जाएंगे तो मैं क्या करूँगा, इनको अपनी I M G directory में रख दूँगा। I M G directory के अंदर मैं एक सब फोल्डर बनाऊँगा जिसके अंदर मैं क्या करूँगा, लिखूँगा हमारे स्लाइडर इमेजेस। तो या फिर एक काम करूँगा, स्लाइडर वन स्लाइडर टू ऐसे करके डाल दूंगा, क्योंकि उतने इमेजेस होने वाले हैं नहीं हमारी इस वेबसाइट में, तो ज़्यादा डायरेक्टरीज बनाने का भी कोई पॉइंट नहीं है। Slider one, slider two, slider three वो सब करके मैं डाल दूंगा अपने सारे इमेजेस यहाँ पर, और यहाँ पर जो कैटेगरीज हैं उनकी भी इमेजेस मैं जो है डाल दूंगा। अब कैटेगरी की जो इमेजेस हैं वो आप क्या कर सकते हो, या तो बहुत सारी इमेजेस रख सकते हो इसमें ऑलरेडी, और या फिर क्या कर सकते हो, यहाँ पर एक और फील्ड बना सकते हो। मैं उतना कॉम्प्लिकेशन चाहता नहीं हूँ इस टाइम पर। मैं क्या करूँगा, रैंडमली वन टू थ्री फोर करके कुछ भी इसमें जो है डाल दूंगा, ठीक है, कोई भी इमेज चलेगी, ठीक है। तो मैं इसमें नौ इमेजेस रख लूँगा और नौ में से कोई भी ले लूँगा। और यहाँ पर देखो ये डाउनलोड हो गई है मेरी इमेज। तो यहाँ पर जो है कभी कभी ये बहुत टाइम ले लेता है कभी कभी जो है टाइम नहीं भी लेता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने कंट्रोल शिफ्ट आर कर दिया है। अगर आपको कभी कोई प्रॉब्लम हुआ, अगर कंट्रोल शिफ्ट आर दबा दिया करो, उससे क्या होता है कि डायरेक्टली आपका पूरा जो पेज है वो कैश क्लियर करके लोड हो जाता है। तो यहाँ पर हमने जो है काफ़ी काम कर दिया है अभी, और ये वो playlist है जहाँ पर सारे वीडियोस ऐड हो रहे हैं। तो अगर आप में से बाई एनी चांस किसी ने अभी तक एक्सेस नहीं करी है playlist तो कर लेना यार प्लीज़ एक्सेस playlist को, क्योंकि यहाँ पर सारे के सारे वीडियोस मैं स्टेप बाय स्टेप ऐड कर रहा हूँ। सो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.